नमस्कार दोस्तों, आप लोग का Ram study channel में स्वागत है। यहाँ पर हम लोग AIRFORCE XY GROUP & RALLY 2020 के बारे में बात करने वाले हैं, इंटेक जीरो टू ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका जो इनरोलमेंट लिस्ट है वो 9 जून को आने वाला है। ठीक है, पीएसएल उसका सर थर्टी फर्स्ट मई को आया था, जिसमें कि सबका सिलेक्शन हुआ था। बहुत ही बहुत बधाई हो आप लोगों को जिसका इसका सिलेक्शन हुआ था। हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही मेन टॉपिक। सबको पता है कि मेन क्या होता है, कुछ ज़्यादा बच्चों को पता होगा कि मेन क्या होता है, STANDBY नहीं पता होगा, एडिशनल STANDBY भी नहीं पता होगा किसी किसी को। तो ये सब डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। ठीक है, JOINING TIME मेडिकल कैसे होता है, क्या प्रोसेस होता है मेडिकल का, उसमें कितने बच्चों को निकाला जाता है, सब डिस्कस करेंगे। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, जिनका सवाल ये सब है, या जो बच्चे ये यही सब खोज रहे थे, सर्च कर रहे थे, डिस्कवर कर रहे थे यूट्यूब पर, वो इस वीडियो को देखें। ऐसे बच्चे जो निगेटिव कमेंट करने आते हैं प्लीज़ वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। ठीक है, enrolment list and joining letter के बारे में बात करेंगे और लास्ट में हम लोग I F Indian AIRFORCE के मोटिवेशन एक हम लोग क्वेट्स पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं चैनल, चैनल पे अच्छे अच्छे ऐसी वीडियो आते रहें, वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन पहुंच सके। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आप, आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच सके। अच्छा लगे वीडियो लास्ट में, लास्ट पूरा पूरा वॉच करके अगर वीडियो अच्छा लगे तब लाइक कीजिएगा। ठीक है, अगर अच्छा ना लगे तो डिसलाइक मार के आप लोग जा सकते हैं वीडियो को। ठीक है, तो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, आप लोग देख सकते हैं क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले जो है मेरी वीडियो का एक मोटिवेशन है, पहला मोटिवेशन है वो है कि लाइफ में बड़ा बनने के लिए सुकून नहीं, कुछ अलग करने की जुनून जरूरी होती है। मतलब लाइफ में आप लोगों को कुछ अलग करना है तो सुकून नहीं, आपको कुछ अलग करना पड़ता है, पूरे दुनिया से अलग करना पड़ता है। बिल गेट्स ने कुछ अलग किया था तभी जाके सबसे richest person of the world है। ठीक है, अब आते हैं हम, हम लोग के क्वेश्चन पे। सबसे पहला क्वेश्चन है main stand by additional stand by क्या होता है। तो देखिए, ये जो है आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर ऐसा होता है, आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर जो है ऐसा होता है। मेन कैंडिडेट वो कैंडिडेट होते हैं जिनका जो है सिलेक्शन होता है, मतलब जिनका सिलेक्शन, उनका सिलेक्शन पक्का होता है, सिलेक्शन हो जाता है। तो आप लोगों का जब ज्वाइनिंग लेटर लिख, ज्वाइनिंग लेटर घर पे आएगा तो यहाँ पर जो है, एक मिनट रुकिएगा, आप लोग के ज्वाइनिंग लेटर में यहाँ पे मेन लिखा होगा। मेन का मतलब ये होता है कि आप लोग रिपोर्टिंग कर सकते हैं। जो यहाँ पे डेट दिया हुआ है 27 दिसंबर, पिछली बार जो है 10 दिसंबर को आप लोग का इनरोलमेंट लिस्ट आया था और आप, आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर उसके बाद स्टार्ट हो गया था। ठीक है, तो आप लोग जो मेन कैंडिडेट होते हैं, मेन का मतलब मेन कैंडिडेट, असली कैंडिडेट है वो, उनका ज्वाइनिंग पक्का, मतलब उनका जो डेट दिया होता है वहाँ पे उसी डेट को आप लोग को ज्वाइनिंग करना होता है। अगर आप लोग एक या दो दिन लेट होते हैं तो आप लोग को जो है, आप लोग को इसके लिए दिक्कत हो सकता है, मतलब आप लोग को निकाल भी सकते हैं वो इसके कारण। तो जो बच्चे का ज्वाइनिंग लेटर अगर आ जाएगा, अ, 9 जून के बाद, तो वो लोग जो है जिस, अ, जिस टाइम पे रिपोर्टिंग है उसी डेट को आप लोग रिपोर्ट करें, लेट ना हो। अगर लेट होते हैं तो आप लोग को जो है दिक्कत हो सकता है। ठीक है, जो मेन कैंडिडेट है वो उन लोगों को जो है उसी दिन रिपोर्टिंग करना होता है। लेकिन जो अब दूसरा पॉइंट है STANDBY क्या होता है, तो STANDBY वो कैंडिडेट होते हैं, जैसे कि मान लीजिए जो मेन, अ, मेन कैंडिडेट होते हैं वो जाते हैं जब ज्वाइन, ज्वाइनिंग पे, तो वहाँ पे एक मेड-, शॉर्ट मेडिकल होता है। क्या होता है? शॉर्ट मेडिकल होता है वहाँ पे, है ना।
तो क्या होता है कि अगर मेडिकल में कुछ बच्चे जो है अनफिट भी तो हो सकते हैं, मान लीजिए कि फ़ेज़ सेकंड में वो मेड, वो मेडिकल में आउट नहीं हुआ, लेकिन अगर मान लीजिए वहाँ पे कुछ कोई कोई बच्चे मेडिकल में आउट होते हैं तो उनकी वैकेंसी खाली हो गई। अगर उनका वैकेंसी वैकेंसी वैकेंट हो गया, खाली स्पेस हो गया, तो कैसे भरा जाएगा उसको? इसीलिए जो है एयरफोर्स वाले जो है STANDBY का ऑप्शन लाते हैं, ठीक है, STANDBY का ऑप्शन लाते हैं, उन लोगों का भी ज्वाइन लेटर जो है आता है, ठीक है। तो आप लोग जब मान लीजिए जब ये जब पहले देखिए सबसे पहले जो है मेन कैंडिडेट का जो है आप लोगों का रिपोर्टिंग होता है वहाँ पे। अगर जो बच्चे जो है प्रेजेंट नहीं है तो वो लोग क्या करेंगे कि अपना एक लिस्ट बनाएँगे कि सर इतने कैंडिडेट जो है, इतने कैंडिडेट जो है नहीं आए हैं, या इतने कैंडिडेट एबसेंट हैं, या कि इतने कैंडिडेट अनफिट हैं, ठीक है। क्या करेंगे, पूरा लिस्ट बना के जो है दिल्ली हेडक्वार्टर जो है आईएएफ इंडियन एयरफोर्स के ऑफिस में भेजते हैं। क्लियर हो गया, इंडियन एयरफोर्स के ऑफिस में भेजते हैं। उसके बाद से जो है वहाँ से जो है आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर निकलता है STANDBY वाले का, ठीक है। तो STANDBY वाले का ज्वाइनिंग लेटर जो है वहाँ से निकलता है, निकल गया। और वो जो है वो एएससी वाइज नहीं आता है ज्वाइन लेटर उन लोगों का, उन लोगों का ज्वाइन लेटर जो है वो आता है ऑल इंडिया क्राइटेरिया पे, नंबर वाइज आता होगा या कुछ और क्राइटेरिया होगा, मुझे उसके बारे में नहीं पता है, ठीक है। तो ये हो गया STANDBY. अब बात करते हैं कि मेन कैंडिडेट कैसे कैसे आउट हो सकते हैं। तो पहला रीजन है मेन कैंडिडेट का कि मेन कैंडिडेट अगर एब्सेंट हो जाए, जिस दिन ज्वाइनिंग है उस दिन ना पहुंचे, तो उन लोगों को जो है हटा देते हैं, पहला चीज़। दूसरा चीज़, ज्वाइनिंग के टाइम पे आप लोग का एक मेडिकल होता है। क्या होता है? मेडिकल होता है। वो आप लोग मेडिकल में भी आउट कर सकते हैं। जैसे कुछ पॉइंट मिल गया, जैसे आप लोग का परमानेंट आउट नहीं करते हैं वो, मान लीजिए सेवन या एट डेज का आप लोग को टाइम देंगे रिकवरी करने के लिए, अगर आप लोग रिकवरी कर लेते हैं उस चीज़ से तो आप लोग ज्वाइनिंग कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए कोई कैंडिडेट रिकवर नहीं कर पाता है, तो रिकवर नहीं कर पाता है तो वो लोग क्या करेंगे कि अगर मान लीजिए ऑफिसर अच्छा है वहाँ का, जैसे जो अधिकारी है वहाँ का वो अच्छा है, मेडिकल डॉक्टर अच्छा है, तो आप लोग को बोल सकते हैं कि हाँ छोड़ दीजिए, छोड़िए, बच्चे को ले लीजिए। लेकिन को, कोई कोई जो होता है वो मतलब सख्त होते हैं, मतलब एरोगेंस होता है उनमें, तो वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग आउट कर देते हैं। आप लोग को सेवन डेज का समय देंगे, उसके बाद आप लोग का आउट कर देंगे मेन कैंडिडेट को, ठीक है। तो मेन कैंडिडेट को आउट कर देंगे। तो वैसे जो है दूसरा दूसरा चीज़ ऐसे वैकेंट हो जाएगा। तीसरा पॉइंट ये है कि कुछ मेन कुछ जो मेन कैंडिडेट होते हैं वो एबसेंट होते हैं या मेडिकल आउट होते हैं, यही सब रीजन होता होगा, ठीक है। तो ये जो ये जो वैकेंसी जो है वैकेंट होता है, उसको फिल करने के लिए STANDBY का ऑप्शन लाया है एयरफोर्स ने। समझ आ गया, समझ में आ गया होगा आप लोगों को STANDBY क्या होता है। अब बात करते हैं एडिशनल STANDBY, ठीक है, एडिशनल STANDBY. अब जैसे कि मान लीजिए STANDBY का calling letter, call up letter जो है, ज्वाइन लेटर आप लोगों के घर पे पहुंच गया, ठीक है, ठीक है, कॉल अप लेटर पहुंच गया। अब क्या करेंगे कि एडिशनल मतलब जो जो STANDBY है सबका सब STANDBY क्लियर हो गया, सबको ज्वाइन लेटर भेज गया, भेजा गया, लेकिन कुछ कैंडिडेट जो हैं वो ज्वाइनिंग पे नहीं पहुंचे। STANDBY में भी सेम टू सेम ऐसा हुआ, मान लीजिए कि मेन कैंडिडेट की तरह कुछ बच्चे जब कुछ बच्चे मेडिकल में आउट हो गए, कुछ बच्चे अब्सेंट हो गए, तो क्या करेंगे आप लोग को एडिशनल STANDBY, एडिशनल STANDBY का क्राइटेरिया करेंगे वो लोग। एडिशनल STANDBY का मतलब ज्वाइन लेटर जो है भेजेंगे आईएएफ, इंडियन AIRFORCE जो है दिल्ली हेडक्वार्टर से भेजेगा। क्लियर हो गया ये सब पॉइंट आप लोगों को। तो ऐसे जो है एडिशनल, एडिशनल वाला ये होता है। लेकिन मैं एक बात बता दूं आप लोगों को कि एडिशनल जो है आज तक क्लियर नहीं हुआ किसी का। एडिशनल लिस्ट आता है, देखिए आप लोग जब STANDBY का लिस्ट आएगा उसके बाद से एडिशनल लिस्ट भी आता है, लेकिन उसमें किसी का नाम नहीं होता है। पिछली बार भी क्लियर नहीं हुआ था और अभी भी शायद से क्लियर नहीं होगा। क्यों नहीं क्लियर होगा? क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट जो है वो AIRFORCE में रुचि रखते हैं, इंटरेस्टेड रखते हैं, तो STANDBY ही क्लियर, STANDBY पूरा का पूरा क्लियर नहीं हो पाता है, ठीक है। पिछली बार जो है, पिछली बार जहाँ तक मुझे याद है टू फिफ्टी थ्री में से डेढ़ सौ कैंडिडेट का जो है एक्स ग्रुप बता रहा हूँ, एक्स ग्रुप में ज़्यादा, ज़्यादा कैंडिडेट का चांस होता है STANDBY क्लियर होने का एक्स ग्रुप में। वाई ग्रुप में जो है तो डेढ़ सौ कैंडिडेट का जो है STANDBY क्लियर हुआ था एक्स ग्रुप में, लेकिन वाई ग्रुप में जो है बीस से पच्चीस या तीस कैंडिडेट का जो है STANDBY क्लियर हुआ था। तो वाई ग्रुप में बहुत ही कम, मतलब नेग्लिजिबल होता है, मतलब क्लियर STANDBY का ऑप्शन, ठीक है। तो जैसे कि ये लेटर है, वो, यहाँ पर STANDBY लिख के आएगा आप लोग का, जब STANDBY का ज्वाइन लेटर आएगा तो, और जब, जब आएगा STANDBY का हो गया एडिशनल, तो एडिशनल STANDBY लिख के आएगा, तो ऐसे ऐसा आता है। अब एक बात हम लोग बात करते हैं, दूसरा चीज़, दूसरा पॉइंट डिस्कस करते हैं हम लोग कि JOINING टाइम मेडिकल कैसे होता है। तो JOINING टाइम मेडिकल जो है वो मतलब एक नॉर्मल मेडिकल होता है। जैसे आप लोग का आईएएफ का मेडिकल हुआ होगा फेज सेकंड के लिए, वो तो हार्ड मेडिकल होता है, बहुत ही हार्ड मेडिकल होता है। लेकिन आप लोग का जब ज्वाइनिंग पे मेडिकल होता है वो उतना हार्ड नहीं होता है, मतलब ईजी मेडिकल होता है, लेकिन कुछ बच्चे जो है उसमें भी आउट हो जाते हैं। मतलब जैसे नहीं होता ब्लड प्रेशर चेक हो गया, हाइट, हाइट वेट तो चेक करते ही हैं वो लोग, सब कुछ चेक कर लेते हैं। जो नॉर्मल जो हमारा पॉइंट होता है, जैसे कि इस बार जो है मेरे हिसाब से आप लोग को क्वारंटाइन भी कर सकते हैं तीस दिन के लिए। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से आप लोग को क्वारंटाइन कर सकते हैं थर्टी डेज के लिए या थर्टी वन या फोर्टीन डेज के लिए, ठीक है। वो उन लोगों की, उन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है क्या करते हैं वो। अब बात करते हैं हम लोग ज्वाइनिंग लेटर के बारे में। तो देखिए ज्वाइनिंग लेटर की अगर हम लोग बात करें तो ज्वाइनिंग लेटर जो है सबसे पहले जो है किसका आता है? जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को आईएएफ का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, आप लोग जानते हैं दिल्ली में है। तो दिल्ली से जब निकलेगा तो वो ए एस सी वाइज निकल, A S C, A S C wise निकलता है आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर, ठीक है। उसके रिगार्डिंग निकलता है। तो जो बच्चे दिल्ली के आसपास रहते होंगे उनका ज्वाइनिंग लेटर पहले आता है, ठीक है। ऐसा मतलब वो लोग भेज रो, मतलब रोज़ के रोज़ जो है कम से कम वो डेढ़ सौ से दो सौ जो है आप लोगों को ज्वाइन लेटर जो है सेंड करते हैं, और किसी का जल्दी पहुंच जाता है, किसी का लेट पहुंचता है। पिछली बार क्या हुआ था कि जब पीएसएल आया था उसके बाद से जो है मेन कैंडिडेट जो है वो जो सिलेक्शन जो ऊपर लिस्ट में है आप लोगों को, जैसे रैंक वन हो गया, वन से लेकर वन फिफ्टी तक भेज देंगे, क्योंकि उनका सिलेक्शन तो पक्का ही है, तो उन लोगों को जो है भेज देते हैं वो लोग। और जैसे इनरोलमेंट लिस्ट आता है तो इनरोलमेंट लिस्ट आते आते जो है सबके घर जो है ज्वाइन लेटर पहुँच जाता है, सबके घर जो है ज्वाइन लेटर पहुँच जाता है, ठीक है। पहले होता था, पिछली बार ऐसा ही हुआ था, लेकिन इस बार जो है नया क्राइटेरिया आया होगा क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से सब कुछ देर देरी से चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग, मैं मेरे हिसाब से सब कुछ, सब के सब पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपको। जितने भी मैंने आपको थंबनेल में बताया था कि STANDBY क्या होता है, एडिशनल क्या होता है और STANDBY क्या होता है, मेन क्या होता है, सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है।
इनरोलमेंट लिस्ट मैं बता दिया नौ नौ जून को आने वाला इनरोलमेंट लिस्ट। ज्वाइनिंग लेटर कब आएगा? तो ज्वाइनिंग लेटर जो है इस बार जो है मेरी उम्मीद से आप लोगों का, जैसे नौ जून को जो है आप लोगों का क्या आ रहा है, नौ जून को आप लोगों का इनरोलमेंट लिस्ट आ रहा है, तो दस जून आप लोग क्या करेंगे, दस जून को जो है वो मेरे हिसाब से वो लोग जो है दिल्ली दिल्ली हेडक्वार्टर में वो ज्वाइनिंग लेटर जो है सेंड करना स्टार्ट कर देंगे। अगर पोस्ट ऑफिस नहीं खुला होगा तो मेरे हिसाब से क्या करेंगे वो लोग कि आप लोग को नेट पे अपलोड कर देंगे, इंटरनेट पे आप लोग को डाउनलोड करना पड़ेगा वो सब, वो सब अपनी उनकी क्राइटेरिया है, मैं इसके ऊपर बात नहीं करूंगा, ठीक है। तो मैंने सारे के सारे पॉइंट क्लियर कर दिए। सबसे अब अब मेन पॉइंट है I F, Indian air force का मोटिवेशन कोर्स। पढ़ते हैं नीचे हम लोग इंडियन AIRFORCE का मोटिवेशन कोर्स। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आप लोग, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं क्वेट्स के बारे में। देखिए ध्यान से सुनिएगा, आप लोग को मोटिवेट करेगा ये सब चीज़। उड़ानों में दम इतना है कि मौत भी सामने आए तो कहते हैं कि जरा रुक जा, जरा रुक जा, अभी और भी देश के दुश्मन मारने हैं, ठीक है। तो AIRFORCE का मोटिवेशन है, आप लोग को जाने से पहले मोटिवेट रखेगा, ठीक है, कि आप लोग ट्रेनिंग से वापस ना आ सकें, ट्रेनिंग आप लोग पूरा का पूरा कंप्लीट करें। हाँ, कुछ कैंडिडेट ट्रेनिंग से वापस भी आते हैं क्योंकि ट्रेनिंग उन लोगों को हार्ड लगता है। भाई अगर आप लोग का सिलेक्शन हो गया है तो आप लोग जो है छः महीने जो है अपने आप को संभाल के रखिएगा, पूरा का पूरा जो है छः महीने जो है कंप्लीट ट्रेनिंग करके आइएगा, बीच में छोड़ के मत आइएगा, क्विट करके मत आइएगा। अब है दूसरा है, उसे गुमा है कि मेरी उड़ान कुछ कम है, मुझे यकीन है कि यह आसमान कुछ कम है, ठीक है। लास्ट है, घर वालों घर वालों को लौट आने की उम्मीद देकर जाता है, जीत जाएंगे जंग मन में प्रण के जाता है, बेखौफ छुड़ाता है वो छक्के दुश्मन के, अजी फौजी है जनाब तिरंगा लहरा के आता है, ठीक है। तो आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट ऑप्शन में कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए अगर अच्छा लगा तो, शेयर कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर अच्छा लगा होगा तो। धन्यवाद।